साई की बात। बच्चे, अगर तुम तक मेरा संदेश पहुँच रहा है ना और तुम्हारे कानों तक मेरी आवाज़ जा रही है मेरे बच्चे, तो इसका मतलब कि मेरी इच्छा है कि तुम सुनो मेरे बच्चे, मेरा संदेश तुम तक पहुँचे, क्योंकि मेरे मर्ज़ी के बिना तो मेरा कोई बच्चा मेरा नाम नहीं ले सकता। और अगर तुम्हारे कानों तक मेरा संदेश पहुँच रहा है ना, तो वो इसलिए कि मेरी मर्ज़ी है। मैं चाहता हूँ कि तुम सुनो, मेरा नाम सुनो, मेरे बारे में जानो, मेरा जो हुक्म है उसे मानो, जो मेरा आदेश है उसे सुनो तुम और उस पर काम भी करो। मैं चाहता हूँ, तुमसे कह रहा हूँ, इतना अचंभित क्यों हो रहे हो कि बाबा तुमसे कह रहे हैं? हाँ, तुमसे कह रहा हूँ, क्योंकि तुम ही मेरे बच्चे हो। तुम मेरे बच्चे हो और बहुत प्यारे बच्चे हो और तुम लोग भूल चुके हो मुझे, क्योंकि तुम मुझसे आज से नहीं जुड़े, युगों युगों से जुड़े हुए हो। तुम्हें क्या लगता है कि तुम इसी जन्म में मुझसे जुड़े हो, मुझसे मिले हो? नहीं, तुम्हारा और मेरा नाता इस जन्म का नहीं, पिछले जन्म का भी है। तुम पिछले जन्म में भी मुझे मिले थे मेरे बच्चे। और सुनो, अगर तुम्हें ना ऐसा लगता है कि तुम्हारी जो परेशानी है उसका कोई हल नहीं मिल रहा, उसका कोई समाधान नहीं मिल रहा ना, तो सुनो मेरी बात को, आओ मेरे पास बैठ जाओ, आकर मेरे पास, मेरे स्वरूप के समक्ष आकर बैठ जाओ, मेरी तस्वीर के सामने आकर बैठ जाओ और जो भी बातें हैं ना सारी कह दो मुझसे। वैसे मैं तुम्हारी सारी परेशानी जानता हूँ, लेकिन मुझे अच्छा लगेगा कि अगर तुम कहोगे, तुम अगर मेरे सामने आकर बैठकर कहोगे ना तो मुझे अच्छा लगेगा। तो आओ और बैठो अपने साईं की शरण में, मुझसे कहो, इस तरीके से कहो कि जैसे तुम्हारे माता पिता तुम्हारे सामने बैठे हैं। जिस तरीके से तुम अपने माता पिता को समझकर सारा अपना दुख दर्द कह देते हो ना, बस उसी तरीके से तुम्हें अपनी सारी बातें मेरे आगे रखनी है और ये सोचना है कि वो तुम्हारे साईं नहीं, तुम्हारे माता पिता है। साईं के रूप में तुम्हारी साईं माँ है वो, तुम्हारे साईं पिता है वो। इस तरीके से मुझसे बात करनी है, आकर मुझसे कहो और मैं भी तुम्हें जवाब दूंगा। ऐसा नहीं कि मैं सिर्फ स्वरूप बनकर या तस्वीर बनकर तुम्हारे सामने बैठ जाऊंगा, नहीं, मैं तुम्हें तुम्हारी बातों का जवाब दूंगा और हो सकता है कि तुम्हारी समस्या का हल आज के दिन ही हो जाए। जो तुम्हें लग रहा है ना कि वो बहुत कठिन है, जो हो नहीं सकती, क्योंकि वो तुम्हारे हाथ से निकल चुकी है, लेकिन वो तुम्हारे साईं के हाथ में तो है ना। तुम्हारा साईं चाहे तो सब कुछ कर सकता है। तो बस आ जाओ मेरे पास, आकर बैठो। और सुनो, जिन लोगों ने तुम्हारे सारे दरवाजे बंद कर दिए हैं ना, लेकिन मैं तुम्हारे दरवाज़ों को खोलूंगा, तुम चिंता मत करना। तुम्हें ऐसा लगता है ना कि किसी ने जलन की वजह से, किसी ने कोई ईर्ष्या की वजह से तुम पर कुछ करा दिया है, कोई काला जादू, कुछ चीज़ें जिससे तुम्हारी चीज़ें बंद गई हैं, तुम्हारा काम बंद गया है, तुम्हारा घर में काएँ कलेश होते हैं, तुम्हारे घर में कभी भी किसी की बनती नहीं आपस में।
सबका मनमुटाव रहता है, ऐसा ही है ना? तो सुनो, मेरी उदी लेना और उदी लेकर मेरे ग्यारह वचन पढ़ना और उसके बाद मेरे ग्यारह बार नाम जाप करना और उसके बाद तुम्हें क्या करना है, उदी वाले जल को अपने पूरे घर के कोने कोने में छिड़कना है मेरे बच्चे, और वो एक दिन नहीं करना, तुम्हें इक्कीस दिन तक ऐसा रोज़ाना करना है, प्रतिदिन करना है, चाहे तुम सुबह करो या शाम करो, कभी भी करो, लेकिन जब भी करो मेरी पूजा के बाद करना। जब मेरी पूजा करोगे ना तो उस उदी जल को मेरी पूजा में रखना, चाहे सुबह की पूजा हो या शाम की पूजा हो, और आरती के बाद अपने पूरे घर में उस जल को छिड़कना और फिर देखना कि कैसे कैसे तुम्हारे घर से ना सारी नकारात्मक ऊर्जा बाहर निकल जाएगी। और कभी लगे ना तो मेरे स्वरूप को अपने पूरे घर में घुमाना, पूरे घर में मुझे गोद में लेकर ना अपने पूरे घर में घुमाना, एक एक कोने में। और एक बात कहूँ तुमसे, तुम्हारे घर में बहुत जल्दी शहनाई बजने वाली है मेरे बच्चे, तुम्हारे सर पर सेहरा सजने वाला है, तुम बहुत जल्दी बहुत जल्दी दूल्हे राजा बनने वाले हो मेरे बच्चे। तुम्हारे घर परिवार वाले बहुत चिंतित है ना तुम्हारी शादी को लेकर, तुम्हारे विवाह को लेकर, तो तुम चिंता बिल्कुल मत करना, तुम्हारी शादी, तुम्हारा विवाह बहुत जल्दी होने वाला है, तुम बहुत जल्दी घोड़ी पर बैठने वाले हो मेरे बच्चे। और एक काम करना, जिस दिन तुम्हारा रिश्ता पक्का होगा ना, उस दिन तुम मेरे पास आना, जोड़े समेत सबसे पहले मेरे मंदिर आना और मेरा आशीर्वाद लेकर जाना। इतना कर देना बस, क्योंकि ना जब आशीर्वाद मैं तुम्हें दे रहा हूँ ना तो आगे के मंगल कार्य भी मेरे आशीर्वाद से ही होंगे। तो सबसे पहले मेरा आशीर्वाद लेने आना और जोड़े समेत आना, अकेले मत आना, अपनी अर्धांगिनी को, अपने जीवन साथी को अपने साथ लेकर आना। मैं तुम्हें और तुम्हारे अर्धांगिनी को इस तरीके से आशीर्वाद दूंगा कि आने वाले सारे कार्य तुम्हारे बहुत अच्छे से होंगे, मंगल होंगे, तुम देखना, और कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, ना तुम्हारी तरफ से और ना उनकी तरफ से, क्योंकि मैं स्वयं आकर वहाँ पर सारे काम करवा दूंगा। तुम बिल्कुल चिंता मत करना। और सुनो, आज जो तुम मेरा अन्नदान करने जा रहे हो ना, तो अन्नदान में उदी मिला देना। उदी मिलाने से ना मेरे बच्चे, मेरा जो अन्नदान है, जो दान है तुम्हारा, वो कम नहीं पड़ेगा, वो सबको पूरा हो जाएगा, सबका पेट भर जाएगा मेरे बच्चे। चाहे तुम जितना मर्जी बनाना, लेकिन कम किसी को नहीं पड़ेगा, उसमें उदी मिला देना, ठीक है ना। और सुनो, तुम हमेशा कहते हो कि नारायण मेरे घर आओ, मेरे घर आओ। तुम्हारा नारायण तो कितनी बार तुम्हारे घर आता है मेरे बच्चे, और किस किस रूप में आता हूँ तुम्हें तो ये भी नहीं पता। लेकिन बस तुम ना मुझे पहचान नहीं पाते हो और मैं भी तुम्हारी कभी कभी परीक्षा लेता हूँ कि तुम मुझे पहचानते हो कि नहीं पहचानते हो। तुम कभी कभी मुझे भगा देते हो कभी कभी कुछ और कह देते हो कभी कभी तुम्हें बहुत गुस्सा भी आता है और कभी कभी तुम्हें मुझ पर प्यार भी आता है। ऐसा नहीं कि तुम मुझे कुछ देते करते नहीं, देते भी हो, लेकिन जब गुस्से में नहीं होते, प्यार से होते हो, तुम्हारा अच्छा मन होता है, तब तुम मुझे देते भी हो। और जब गुस्से में होते हो ना तो पता नहीं तुम्हें क्या हो जाता है। उस वक्त तो मैं भी तुमसे डर जाता हूँ तुम्हारे गुस्से से, और मैं भी तुरंत वहाँ से चला जाता हूँ कि पता नहीं कि तुम इतना गुस्से में आ जाते हो कभी कभी कि मैं भी देखकर तुमसे ना डर जाता हूँ। वैसे ना मुझे हँसी भी आती है तुम पर कभी कभी कि इतना ज़्यादा गुस्सा हो जाते हो कुछ कुछ चीज़ों को लेकर। और सुनो, अगर विवाह करने का मन है तुम्हारा, विवाह तुम्हारे घर में होने वाला है, परंपरागत तरीके से हो, तो वो सही बात है मेरे बच्चे, लेकिन जो परंपरा है उसी परंपरा के अनुसार करना। ऐसा नहीं कि मुझे इस धर्म के अनुसार करनी है या उस धर्म के अनुसार करनी है। ये आधुनिक जीवन में मत पड़ना मेरे बच्चे। करना तो तरीके से करना, परंपरागत तरीके से करना। सुन रहे हो ना तुम? जो ईश्वर का आशीर्वाद लेकर अग्नि में चार फेरे लेकर किया जाता है ना, उसकी बात ही अलग होती है मेरे बच्चे। और जो ये कानूनी कार्रवाई कर कर तुम ये शादी करते हो ना, ये बहुत गलत चीज़ होती है, ये नहीं करनी चाहिए। अगर करना है तो तुम उसे बाद में भी कर सकते हो, अगर तुम्हें सहूलियत है तो। लेकिन अगर सच में विवाह के बंधन में बंधना चाहते हो ना, तो ऊपर वाले का आशीर्वाद उसमें बहुत ज़रूरी होता है, और वो चार लोगों के आगे सामाजिक तौर पर करने पर ही होता है मेरे बच्चे, और उसी में इज्जत होती है। और सुनो, जब इस बार तुम बाज़ार जाओ ना, तो एक काम करना, इस बार बाज़ार जाओ तो एक छोटी सी घंटी खरीद कर लेके आना, क्योंकि तुम हर बार भूल जाते हो मेरी घंटी लाना। इस बार घंटी ले आना मेरे बच्चे, क्योंकि मुझे ना आरती बिना घंटी की पसंद नहीं है। जब तुम घंटी बजाते हो ना तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और मेरे कुछ कुछ बच्चे ऐसे हैं जो मेरी काकड़ आरती कर कर मुझे सुबह सुबह उठाते हैं, मुझे स्नान कराते हैं, मुझे भोग लगाते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और जो मेरे बच्चे सुबह उठकर काकड़ आरती करते हैं ना, उनके अंदर ना एक अलग सी शक्ति उन्हें महसूस होती है। और मेरी काकड़ आरती भी ना हर कोई नहीं कर सकता, कोई नहीं कर सकता, बस कोई कोई मेरे बच्चे कर सकते हैं जिन पर मेरा आशीर्वाद हो। जो मेरे बच्चों पर आशीर्वाद है ना, वही हिम्मत से सुबह उठकर मेरी काकड़ आरती कर सकते हैं, वही स्नान कर कर मेरा ध्यान कर सकते हैं, मेरी साइंस और चरित्र पढ़ सकते हैं। और उन पर तो मेरी इतनी कृपा होती है ना, जिसकी कोई हद नहीं। बस उनके मुख से कोई शब्द निकलता है ना, और वो बस पूरा हो जाता है, चाहे वो उनकी इच्छा हो या कुछ भी हो, बस उनके मुख से निकला और वो पूरा हो गया। क्योंकि मैं अपने बच्चों से ना बहुत प्यार करता हूँ जो सुबह उठते हैं। वैसे मैं सबसे करता हूँ, लेकिन जो सुबह उठकर मेरा आशीर्वाद प्राप्त कर लेते हैं ना, वो एक अलग सा खास सा आशीर्वाद होता है जो हर किसी को नहीं मिल पाता। खुश रहो। आज का मध्यान्ह साई संदेश समाप्त हुआ।